हेलो नमस्कार दोस्तों, Study Rojgar चैनल में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज डिस्कस करने जा रहा हूँ दोस्तों Chemistry Gk दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दोस्तों बने रहिए हमारी वीडियो के साथ दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो को। तो आज का पहला क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से कौन सा ऑक्सीकारक नहीं है दोस्तों? तो अवक्षेपण जो अभिक्रिया दोस्तों वो एक ऑक्सीकारक का उदाहरण नहीं है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसा पदार्थ उत्पन्न होता है, तो कौन सी अभिक्रिया है दोस्तों? तो ये जो अभिक्रिया है दोस्तों उसका नाम है दोस्तों उदासीकरण अभिक्रिया दोस्तों। नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दोस्तों दही जैसा पदार्थ होता है दोस्तों, ये उदासीकरण अभिक्रिया का उदाहरण दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया दोस्तों? तो उपचयन अभिक्रिया दोस्तों, संक्षारण एक प्रकार की उपचयन अभिक्रिया दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है दोस्तों? तो उसे अपचयन अभिक्रिया कहते हैं दोस्तों। ऑक्सीजन का जो अगर उत्पाद बढ़े दोस्तों तो उसे अपचयन अभिक्रिया कहते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से किस अभिक्रिया का युग्म हमेशा साथ साथ होती है दोस्तों? तो उदासीनीकरण और विस्थापन जो अभिक्रिया है दोस्तों वो हमेशा साथ होती है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, सोडियम हाइड्रोक्साइड व हाइड्रोक्लोरिन अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड व जल बनते हैं, तो ये किस अभिक्रिया है दोस्तों? तो ये एक प्रकार की उदासीनकरण अभिक्रिया दोस्तों। सोडियम हाइड्रोक्साइड व हाइड्रोलिक जो हाइड्रो हाइड्रोक्लोराइड दोस्तों उसके द्वारा दोस्तों NaCl और दोस्तों जल बनते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कौन सी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं दोस्तों? किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ होते हैं दोस्तों, यानी जो कारक होते हैं दोस्तों उन्हें क्या कहते हैं दोस्तों? उन्हें अभिकारक कहते हैं दोस्तों, जो कोई भी अभिक्रिया के अंदर भाग लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, शोषण किस प्रकार की अभिक्रिया दोस्तों? तो एक प्रकार की ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया दोस्तों, शोषण एक प्रकार की ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रबल अम्ल व दुर्बल क्षार से बने लवण की पीएच का मान क्या होगा दोस्तों? तो दोस्तों जो प्रबल है क्षार क्या है दोस्तों? प्रबल है दोस्तों। तो क्षार का मान कितना होता है दोस्तों? लेस देन सेवन होता है दोस्तों। तो इसका मान भी दोस्तों लेस देन सेवन ही होगा दोस्तों, बिकॉज ये अम्ल की तरह बिहेव करेगा दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है दोस्तों? तो ओ एच आयन मुक्त होता है दोस्तों क्षार को जल में घोलने पर दोस्तों। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए दोस्तों, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सअप अकाउंट के माध्यम से अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों अंत में thank you for watching me.